अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाने जा रहे हैं सिंपल chicken Korma. ये हमने चार मीडियम साइज़ की प्याज के स्लाइस ले लिए हैं और यहाँ आधा कप ऑयल डाल लिया है। अब ये प्याज इसमें डालकर फ्राई करेंगे, गोल्डन फ्राई। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये हमने वन के जी चिकन ले लिया है। इसमें जाएगा वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, टू टी टीस्पून धनिया पाउडर और पर टेस्ट नमक और वो जाएगा सब गरम मसाला, तेज़ पत्ता, दालचीनी, वन टीस्पून ज़ीरा, बड़ी इलायची, छोटी इलायची सब। ये हमारी गोल्डन फ्राई हो गई हैं प्याज। अब इनको निकाल लेंगे और फिर इसी ऑयल में ये सब चिकन डाल देंगे। और इनको अच्छे से चलाकर जब तक इनका कलर बदलता है तब तक चलाएं। फिर इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट वन टीस्पून भरकर। और अच्छे से स्मेल निकलने तक पकाएंगे। फिर ये सब गरम मसाला डाल देंगे। ये हमने प्याज में एक मीडियम साइज़ का टमाटर काट लिया है और ये 250 ग्राम दही है। ये सब हम ग्राइंड कर लेंगे। जब इसमें से अच्छे से स्मेल निकल जाए तब इसमें ये सब मसाले डाल दें। और बहुत अच्छे से चलाएं इनको। ये पेस्ट तैयार है।
और इन सब मसालों को अच्छे से भून लेंगे। और फिर जब वो अच्छे से भुन जाए, तब इसमें ये जो हमने पेस्ट बनाया था, ये डाल दें। और इनको अच्छे से मिक्स करें। अब ये देखिएगा, इस कलर का हो गया है। इसको बनते हुए दस मिनट हो चुके हैं और अच्छे से भुन चुका है। मसाले से तेल अलग हो चुका है। अब इसमें जाएगा वन टीस्पून केवड़ा वाटर। देखिएगा कितने आसानी से कितने अच्छा बनकर तैयार होता है, जो खाने में बहुत टेस्टी लगता है। आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।